कि हलो फ्रेंड मैं आनंद राज आप देखिए बिहार इन्वर्सिटी में देखिए सिर्फ बीएट सकेंड एर बीस बाई सेशन का छोड़ कर सब का दिया है जो बहुत गलत किया समझे उसका भी एक्जाम ले लेना चाहिए साथ में एक्जाम हो जाता है ऐसे भी आप हुआ है आपका बी आरे बिहार विस्विट दैले ने एमेट बीएड और बीपीड की परिक्षा आकार्ज करम जारी किया परिक्षा नियंतरक ने बताया कि एमेड डूटी ए समस्टर सत्र बीस बाईस और सत्व उननीस से किस के चोथे समस्टर के परिक्षा बारा से लेकर सिन क्या क्या है कि बीएड सकेंड एर बीस बाईस को छोड़कर सबका जारी कर दिये एक बहुत गलत क्या देदना चाहिए माले जो लोग का भी जाम आता है कि अब एकजाम नहीं होने से दिखे कितना दिक अब कब होगा इसका कोई ठीक नहीं है कि एक बहुत लोग को छोड़कर पूचेकर कब तक जारी हो सकता है सकेंड अर्का वह तरीश तारीक तक फॉर्ड़क फिल्अ कुआ है फिर उसको हाड कि हर्ट को सब्धाब्भाना करना लेने कि लिए जुलाइब में होता है कि नहीं होता है समझे तो लेकिन आप लोग परही में लगे हैं कोई आप लोग को भी हो सकता है कि आप लोग की लिए नहीं तो फिर आपका अगस्त में हिंग्जाम होगा अगस्त में आपका 15 अगस्त से पहले हो सकता है समझे तो यह चीज आप ध्यान में रखिएगा कि आप लोग को परहाई पाच्छा से ध्यान देना है क्योंकि एक्जाम टेटी दस दिन के अंदर में ही देता है फिर आप लोग त्यारी नहीं हो पाएगा फिर गरवर सरवर हो तो आप लोग पोसिस किजे पढ़ाई किजे एक्जाम आपका जुलाई लास्ट में या अगस्त के पर्थम में लेगा लेकिन इचीज साथ में दे दना चाहिए सिर्फ खाली बीएड वाले बीएड सकेंडेर का छोड़ दिया है तो बात बाकि सबका जितना बाकित आपका सब्सक्राइब नहीं दिया है था फिर उसके बाद बीएड सब्सक्राइब यहीं है थे आफ्टाइब लेगा लेकिन परहाई पर इध्यान रखिया का एकडमा आपको ध्यान देना य्यान थान्यू